दोस्तों, sushant singh rajput murder mystery में एक ऐसा सबूत हाथ लग चुका है जिससे अब कातिलों तक पहुंचने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, क्योंकि सुशांत सिंह के जितने भी कातिल हैं, उनके साजिश करता है, सब ने एक ऐसा इंतजाम किया था जिसके जरिए इस मर्डर को आत्महत्या की शक्ल आसानी से दी जा सकती है। चाहे अस्पताल के साथ सेटिंग हो या फिर पुलिस की मिलीजुली भगत, तमाम ऐसी चीजें हैं जो कि अब सामने आ रही है। लेकिन वो सबूत मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि किस तरीके से उस सबूत के जरिए सीबीआई कुछ ही वक्त में कातिलों तक पहुंच जाएगी और सुशांत के कातिलों का पर्दाफाश हो जाएगा। दोस्तों, दो गवाह, जी हां, दो गवाह और तीन सबूत हमारे हाथ लगी हैं। मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा कि sushant singh rajput का मर्डर कैसे हुआ है और लगभग यह भी तय हो जाएगा कि वो हत्यारा कौन है। आज देश की एक सौ तीस करोड़ जनता यही मांग कर रही है कि sushant singh rajput को न्याय मिलनी चाहिए। जिस तरीके से बॉलीवुड में गंदा खेल चलता है, ड्रग्स का धंधा चलता है, कहीं ना कहीं sushant singh rajput उसी का शिकार हुए हैं और rhea chakraborty आरोपी नंबर वन है। अब वो पुलिस हिरासत में है। एनसीबी अपने गिरफ्त में उन्हें लेकर पूछताछ कर रही है, एक के बाद एक खुलासे कर रही है। रिया ने पच्चीस ऐसे बॉलीवुड कलाकारों के नाम लिए हैं जो कि अब क्लियर हो चुका है कि वो भी ड्रग्स के धंधे में संलिप्त थे और sushant singh rajput के मर्डर के पीछे उनका भी हाथ हो सकता है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि farmhouse पर पार्टी, दिशा सालियान का मर्डर और उसके बाद sushant singh rajput का मर्डर, दोनों की हत्या अब मिलती जुलती दिख रही है और यही बड़ी वजह है कि सीबीआई लगातार दोनों की मौत को जोड़कर देख रही है। अब इसका परिणाम आने वाला है, क्योंकि एक ऐसा सबूत सामने आ गया है, एक ऐसा गवाह सामने आया है जिसके जरिए अब तय हो जाएगा कि sushant singh rajput का मर्डर कैसे हुआ, किसने किया, किसके जरिए हुआ, आखिर क्यों हुआ, ये सब कुछ आज क्लियर हो जाएगा। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि sushant singh rajput के एक पड़ोसी ने इस बात का दावा किया था कि सुशांत की लाइटें चार बजे सुबह तक जलती रहती थी, लेकिन तेरह जून की रात को सुशांत की लाइटें साढ़े दस बजे रात में ही ऑफ कर दिया गया। क्या सुशांत की हत्या उसी वक्त हो गई थी? तेरह जून की रात को ही हो गई थी, लेकिन उस मर्डर को आत्महत्या की शक्ल देने की पूरी कोशिश की थी। जी हां, siddharth pithani, आपको तो नाम याद है, दीपेश नाम जरूर याद होगा, और cook neeraj, ये तमाम ऐसे करेक्टर हैं जिस पर यही शक जा रहा है कि sushant singh rajput के मर्डर के बाद इन लोगों ने वो पूरा इंतजाम किया जिसके जरिए इसको आत्महत्या की शक्ल दी जा सके। sushant singh rajput के मर्डर के बाद जिस तरीके से पूरे देश में आक्रोश का माहौल है और इसी आक्रोश की वजह से सरकार और प्रशासन सीबीआई जांच के लिए मजबूर हो गई। लेकिन जब से सीबीआई के हाथ में ये पूरा केस गया है, अब एक के बाद एक गवाह सामने आ रहे हैं। वो डर नहीं रहे हैं, क्योंकि सीबीआई के हाथ में ये केस जाने के पहले हर वो गवाह डर रहा था, हर वो सबूत सामने नहीं आ पा रहा था जिससे ये पूरा मामला क्लियर हो सके। क्योंकि मुंबई पुलिस, महाराष्ट्र सरकार और तमाम sushant singh rajput के जितने करीबी थे उनकी यही कोशिश थी कि सबूत को मिटाया जाए और इसको आत्महत्या की शक्ल दी जाए, लेकिन सीबीआई लगातार इस पूरे मामले में एक्सपोज कर रही है, बड़े बड़े खुलासे कर रही है, बड़े बड़े लोगों के नाम सामने ला रही है। मैं आपको बता दूं कि सीबीआई लगातार sushant singh rajput के छत पर जा रही है, उनके छत को खंगाल रही है। खबर तो ये भी आ रही है कि उनके छत से एक ऐसा संदिग्ध सामान मिला है जिसके जरिए कातिलों तक आसानी से अब पहुंचा जा सकता है। फिंगरप्रिंट भी वहां पर मिले हैं और पैर के निशान भी मिले हैं। सीबीआई का यह भी कहना है कि sushant singh rajput के छत के जरिए उनके घर में आसानी से घुसा जा सकता है और मर्डर करके उनके घर से आसानी से भागा भी जा सकता है और वो सब कुछ सीसीटीवी कैमरे की नज़र में बिल्कुल भी नहीं होगा, यानी कि वहां पर सीसीटीवी कैमरे नहीं है और वही गुप्त रास्ता है जिसके जरिए sushant singh rajput का हत्यारा भागा था, sushant singh rajput का मर्डर हुआ था। और जिस तरीके से उसके बाद कई गवाह सामने आ रहे हैं, चाहे कूपर अस्पताल के कर्मचारी हो या फिर उनके पड़ोसी, लगातार यही दावे कर रहे हैं कि sushant singh rajput का मर्डर हुआ है। कूपर अस्पताल के कर्मचारी ने साफ तौर से यही कहा था कि सुशांत के बॉडी पर, उनके गले पर, उनके पैर पर ऐसे संदिग्ध निशान थे जिसके जरिए कोई भी सामान्य इंसान भी कह सकता है कि सुशांत का मर्डर हुआ है। जी हां, सुशांत के गले पर सुइयों के निशान थे, इंजेक्शन के निशान थे, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि बीस पच्चीस ऐसे निशान थे जिसके जरिए कोई भी इंसान देखते ही कह देगा कि यह मर्डर है। क्या सुशांत की हत्या के पहले उन्हें ड्रग्स दिया गया था, उनके गले में इंजेक्शन इंजेक्ट किया गया था, ड्रग्स इंजेक्ट किया गया था? यह एक बड़ा सवाल है। मैं आपको बता दूं कि कूपर अस्पताल के उस कर्मचारी का साफ तौर से कहना है कि सुशांत का जो पोस्टमार्टम है, बताया जा रहा है कि रात में हुआ है, लेकिन यह सारा सर झूठ है। उस कर्मचारी का साफ तौर से कहना है कि सुबह आठ बजे सुशांत का पोस्टमार्टम हो रहा था और उन्होंने उन्हें अपनी आंखों से देखा है। आंखों से इसलिए देखा, वो दावे के साथ इस बात को इसलिए कह रहा है कि वो चाय पहुंचाने के लिए डॉक्टरों को गया था और डॉक्टर सुशांत का पोस्टमार्टम कर रहे थे। डॉक्टर आपस में यही जिक्र कर रहे थे कि सुशांत का मर्डर हुआ है, हंड्रेड नहीं बल्कि टू हंड्रेड परसेंट। लेकिन उन डॉक्टरों को किसने मिलाया? आखिर कागज पर उन्होंने मर्डर क्यों नहीं लिखा? कागज पर उन्होंने क्यों क्लियर कर दिया कि sushant singh rajput ने आत्महत्या की है? क्या डॉक्टरों को मिलाया गया है, मुंबई पुलिस को मिलाया गया है, या फिर उसमें सरकार का सबसे बड़ा हाथ है? यह एक बड़ा सवाल है। दोस्तों देखिए, एक सेलिब्रिटी मरने के बाद अगर इतना मैनेजमेंट होता है तो ऐसे में कोई बड़ी मछली का हाथ जरूर है, बड़े माफिया का हाथ जरूर है। दोस्तों, जिस तरीके से महाराष्ट्र सरकार पर यह लगातार आरोप लग रहे हैं कि rhea chakraborty को वो बचा रहे हैं और sushant singh rajput के कातिलों को भी वो बचा रहे हैं, और महाराष्ट्र सरकार के भी कुछ ऐसे लोग हैं जो सुशांत के मर्डर में शामिल हैं, देखना यह होगा कि आखिर वो कौन है बड़ी मछलियां। सीबीआई जरूर उनको बेनकाब करेगी, लेकिन जिस तरीके से महाराष्ट्र सरकार का रवैया है, उन्होंने उन पत्रकारों को अंदर किया जो कि सवाल पूछ रहे थे, उन पत्रकारों को अंदर किया जो कि एक के बाद एक बड़े खुलासे कर रहे थे। देखना यह होगा कि क्या महाराष्ट्र सरकार कुछ सच्चाई को छुपाना चाह रही है, क्या उन पत्रकारों को कुछ राज पता था जो कि पूरी दुनिया के सामने वो खोल देता। rhea chakraborty लगातार जिस कोशिश में है कि उनकी छवि पब्लिक में बेहतर बनाई जाए, लेकिन वो एक क्रिमिनल है। जी हां, सीबीआई अब उनको क्रिमिनल मान रही है, एनसीबी ने भी उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। rhea chakraborty ने इंटरव्यू में साफ तौर से कहा है कि मैं ड्रग्स ना ही लेती हूं ना ही किसी को देती हूं, लेकिन उनके व्हाट्सएप चैट से इस बात का पूरी दुनिया के सामने खुलासा हो चुका है कि rhea chakraborty ड्रग्स लेती हैं। उनका एक वीडियो भी सामने आ चुका है जिसमें वो sushant singh rajput के साथ बैठकर वो स्मोक कर रही है। वो स्मोक कोई मामूली नहीं है, बल्कि उसमें ड्रग्स है। दोस्तों, अब देखना यह होगा कि किस तरीके से अब इस पूरे मामले में sushant singh rajput का कातिल बेनकाब होता है। वहीं rhea chakraborty के भाई शौविक चक्रवर्ती भी अब पुलिस हिरासत में हैं। वो पुलिस के डंडे और सीबीआई के डर से जरूर कबूलेंगे कि sushant singh rajput का असली कातिल कौन है। क्या सुशांत के मर्डर के पीछे कोई ड्रग्स का कनेक्शन है? क्या दुबई का कनेक्शन है? क्या दुबई के माफियाओं के द्वारा सुशांत का मर्डर कराया गया? जल्द ही सीबीआई क्लियर करने वाली है। लेकिन पूरे देश का जो माहौल है, लोकतंत्र की हत्या हो रही है। जो भी sushant singh rajput के पक्ष में आवाज बुलंद कर रहे हैं या फिर महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं, उनको या तो जेल में बंद कर रहे हैं या फिर उनके घर पर बुलडोजर चलवा रहे हैं। दोस्तों, अब वक्त का इंतजार करना पड़ेगा। हो सकता है कि सरकार में बैठे लोग भी इस पूरे मामले में शामिल हो सकते हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि sushant singh rajput के पक्ष में जो हम आवाज बुलंद कर रहे हैं, उनको न्याय दिलाने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें हमारी मदद हो सके। इस वीडियो को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि sushant singh rajput का असली कातिल इसी चैनल पर सबसे पहले बेनकाब होगा। नमस्कार।